हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमन और स्वागत है आपका एक बार फिर से Technical Aman 2 चैनल में। तो यदि आप भी टेलीग्राम यूज करते हैं और आप चाहते हैं कि उससे आपको जो उस पर आप अकाउंट क्रिएट किए हैं उसको आप डिलीट करना चाहते हैं, तो आप उसको डिलीट कैसे करें हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो कई बार होता क्या है कि हमसे गलती से या तो अकाउंट बन जाता है या फिर हम खुद ही चाहते हैं कि मतलब अकाउंट तो पहले बनाते हैं, काम रहता है फिर बनाते हैं, फिर बाद में क्या होता है कि हम उससे परेशान हो जाते हैं तो हमको डिलीट करना पड़ता है। तो उसका जो अकाउंट होता है अगर आप केवल अनइंस्टॉल करते हैं तो उससे डिलीट नहीं होता अकाउंट। तो हम आपको बताएंगे कैसे आप उसको जो उसका आईडी है उसको डिलीट करेंगे। तो यहाँ पर आपको अपना टेलीग्राम को ओपन कर लेना है और आपको लॉगिन कर लेना है। तो जैसे लॉगिन करेंगे तो कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको देखिए एक बार आपको यहाँ पर सेटिंग वाले पर क्लिक करना है। तो सिंपली हम यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करते हैं और जैसे ही सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो मोबाइल नंबर, नेम, ये सब आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको मतलब यहाँ पर अगर देखेंगे तो आपको यहाँ पर प्राइवेसी में मतलब आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा डिलीट सेटिंग। लेकिन आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको देखिए यहाँ पर इसमें चले जाना है टेलीग्राम एफ ए क्यू में। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको सिंपली इसको स्क्रॉल करके नीचे चले जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके आपका जो भी मतलब मैसेज मतलब क्वेश्चन होता है वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा उससे रिलेटेड। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो आपको देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर योर अकाउंट का। तो सिंपली आपको इसमें देखना है और इस इसके अंदर आपको एक सब ऑप्शन मिलता है डिलीट योर टेलीग्राम अकाउंट. तो सिंपली अगर हमको अपने यहाँ पर डिलीट करना है तो सिंपली इस पर क्लिक करते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने नया पेज आएगा। तो सिंपली आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा है कि how to how do I delete my account. यहाँ पर देखिए आपको सिंपली यहाँ पर एक लिंक मिल दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डीएक्टिवेट अकाउंट का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा किसी ब्राउज़र पे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आ गया है डिलीट योर अकाउंट और मैनेज ऐप्स। तो यहाँ पर सिंपली आपको यहाँ पर फ़ोन नंबर अपना डाल देना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना जो क्या कहते हैं जो कंट्री कोड होता है उसको डाल देना है यहाँ प्लस नाइन वन, और उसके बाद आपको जो अपना मोबाइल नंबर है उसको डाल देना है। याद रखें कि आपको अपना जो कंट्री कोड है उसको डालना है, जो भी आपका कंट्री कोड जैसे इंडिया का प्लस नाइन वन है तो वहाँ पर आपको डालना है। अगर आप दूसरे कंट्री से हैं तो आपको अपना वहाँ डालना है। तो सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट करते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पर एक मैसेज आ गया है यहाँ पर कंफर्मेशन कोड का। तो सिंपली हम इसको देख लेते हैं।
तो ये जो कोड है आपको टेलीग्राम के जो मतलब टेलीग्राम से ही आपको मिलेगा। आपको मतलब टेलीग्राम की तरफ से मैसेज आएगा, आपको मिल जाएगा वहाँ पे, टेलीग्राम एप्लीकेशन पे ही आएगा। तो सिंपली यहाँ पर आपको इस पर करना है और यहाँ पर देखिए साइन इन पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर कंफर्मेशन कोड डालने के बाद यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आ गया कि डिलीट योर अकाउंट। तो आपको यहाँ पर रीजन डाल देना है कि आप क्यों यहाँ पर इसको डिलीट करना चाहते हैं। तो हम सिंपली कुछ भी डाल सकते हैं, डिस्ट्रैक्शन कुछ भी आप डाल सकते हैं यहाँ पे जो आपकी प्रॉब्लम है। और यहाँ पर आपको यहाँ पर डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा कि आर you sure आप इसको डिलीट करना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको रेड वाले पे क्लिक करना है, यस डिलीट माई अकाउंट, और सिंपली आपको इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर आपको एक ग्रीन कलर में आ गया है your account was successfully delete on your system. तो यहाँ पर आप यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर बैक आ जाना है और इस तरह से जो आपका अकाउंट है टेलीग्राम अकाउंट, देखिए यहाँ पर ये ऑटोमेटिक लॉग आउट भी हो गया। आपको इसको फिर दोबारा लॉगिन नहीं करना है क्योंकि ये डिलीट हो चुका है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और अगर इसी तरह के नए वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वो लोग भी इस तरह की जानकारी ले पाएँ। और मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।